नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with suman rathore पे। आज हम बनाएंगे ये गर्मा गर्म ढाबा स्टाइल अंडा पालक की सब्ज़ी की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये सब्ज़ी हेल्दी होने के साथ साथ इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि मन करता है खाते ही जाएं और आपको ठंड से भी बचाती है। तो इसे आप ट्राई ज़रूर करना। तो चलिए बिना किसी देरी के रेसिपी शुरू करते हैं। Anda palak की sabji बनाने के लिए मैंने प्लेट में 300 ग्राम पालक ले लिया है, जिसे 2 से 3 बार मैंने पानी से धो लिया है और इसे मैंने इस तरीके से बड़ा-बड़ा काट लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बड़ा सा मिक्सर जार लेंगे और इसके अंदर हम ये सारा पालक डाल देंगे। अब इस पालक को हमें पीसना है, तो पीसते टाइम आप इसमें पानी बिल्कुल ना डालें और इसे पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट बना लें। तो अब आप देख सकते हैं मैंने पालक को पीस लिया है और एकदम स्मूथ पेस्ट बना लिया है। तो बिल्कुल इस तरह का पेस्ट बनाना है। अब एक दूसरा छोटा जार लेंगे और इसमें हम डाल देंगे 2 मीडियम साइज़ के टमाटर, जिन्हें मैंने बड़ा-बड़ा काट लिया है। अब इसमें डाल देंगे 10 से 12 लहसुन की कलियां, 1 इंच डाल देंगे अदरक का टुकड़ा और इन तीनों चीज़ों को पीस करके इसका भी एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो देख सकते हैं मैंने टमाटर, अदरक, लहसुन को पीस लिया है और बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लिया है। तो इसे साइड में रख दें। अब एक प्लेट में मैंने ले लिए हैं 8 उबले हुए अंडे, इन्हें मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था। तो अब क्या करेंगे, एक चाकू लेंगे और इसके ऊपर हल्का सा कट लगाएंगे इस तरीके से। तो 3 से 4 आप कट लगा दें इस पर, ज़्यादा गहरे कट आपको नहीं लगाने हैं। ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि जब अंडों को आप ग्रेवी में डालेंगे तो ये अच्छे से मसालों को एब्जॉर्ब करेंगे और अंडे जो हैं वो फीके बिल्कुल नहीं लगेंगे, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी। तो सारे अंडों पे मैं कट लगा लेती हूँ। तो अब आप देख सकते हैं अंडों पे मैंने कट लगा लिया है। तो चलिए सब्जी बनाते हैं। अब अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें डाल देंगे 4 बड़े चम्मच तेल। तेल यहाँ पर आप कोई भी ले सकते हैं, रिफाइंड या सरसों। जब तेल हल्का गर्म हो जाए तो आप इसमें डाल दें 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और 1/4 छोटी चम्मच ही इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। बस ध्यान ये रखना है कि मसाले डालते टाइम तेल ज़्यादा गर्म ना हो, वरना मसाले जल जाएंगे। अब मसालों को हम 10 सेकंड के लिए तेल में पका लेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम अंडे। तो एक एक करके आप ये सारे अंडे तेल में डाल दें। फ्राई करने से अंडे बहुत ही अच्छे लगते हैं करी में। सभी ढाबे वाले पहले इन्हें फ्राई करते हैं। तो फ्लेम को इस टाइम पे लो मीडियम रखना है और अंडों को लगातार चलाते हुए अलटते पलटते हुए आपको फ्राई कर लेना है ताकि ये सब तरफ से अच्छे से फ्राई हों और हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए इनके ऊपर, तब तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो इस तरह से आप इन्हें लगातार चलाते रहें। 3-4 मिनट बाद में ही आप देख सकते हैं कि अंडे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इनके ऊपर एक ब्राउन कलर की कोटिंग आ चुकी है। तो बस अब आप गैस को बंद कर दें और इन सारे अंडों को एक प्लेट में निकाल लें। इससे ज़्यादा इन्हें आप फ्राई ना करें।
अब इसी तेल में हम डालेंगे कुछ खड़े गरम मसाले। तो एक तेज़पत्ता लिया है मैंने, दो लाल मिर्च है, दो लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा है और पाँच से छः काली मिर्च है। तो ये सारे मसाले डाल करके इन मसालों को हम 10 सेकंड के लिए पका लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम प्याज। तो दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए थे जिन्हें छोटा छोटा काट लिया है, ये प्याज डाल दें। और अब प्याज को हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे लो मीडियम फ्लेम पर, जब तक ये जो प्याज है हल्के लाल ना हो जाए। तो अब आप देख सकते हैं कि प्याज अच्छे से लाल हो गए हैं, तो इससे ज़्यादा इन्हें हम नहीं पकाएंगे। अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर, अदरक, लहसुन का पेस्ट। तो सारा पेस्ट डाल दें और इस पेस्ट को अच्छे से हम मिक्स करते हुए लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। तो तीन मिनट बाद आप देख सकते हैं कि टमाटर, लहसुन और अदरक अच्छे से पक गए हैं। तो अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आप इसमें डाल दें डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, आधा बड़ा चम्मच डाल देंगे नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच डाल देंगे गरम मसाला। तो अब इन सारे मसालों को आप अच्छे से मिक्स करें। तो पहले इन्हें मिला लेते हैं। मसाले मिक्स हो चुके हैं इसके अंदर। तो इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप पानी। पानी डालने से मसाले जलते भी नहीं हैं और पकते भी अच्छे से हैं। तो इस पानी को भी मैंने मसालों में मिला लिया है। अब इस पे हम ढक्कन लगा देंगे। तो ढक्कन लगा दें आप। अब मसाले को हम तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पे पकाएंगे। बीच में एक दो बार इसे चला देना आप। चार मिनट पकाने के बाद अब आप देखिए मसाला अच्छे से पक गया है, ऑयल भी सेपरेट हो गया है और कलर भी बहुत अच्छा आया है इसमें। तो इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे पालक का पेस्ट। तो सारा ये पालक का पेस्ट डाल दें और इस पेस्ट को हम बाकी मसालों के साथ मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो आप इसे लगातार चलाते हुए पकाएं लगभग पाँच से छः मिनट के लिए। फ्लेम को आपको लो मीडियम रखना है। आप देखेंगे कि जब ये पालक पक जाएगा तो इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा और ऑयल भी सेपरेट हो जाएगा। छः मिनट पकाने के बाद अब आप देख सकते हैं कि पालक का कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है और कॉर्नर्स पे ऑयल दिखने लगा है। तो पालक इसका मतलब अच्छे से पक चुका है, तो इसे अब आप और ना पकाएं। अब इसमें डाल देंगे हम ये सारे फ्राई करे हुए अंडे। तो सभी अंडों को आप इसमें डाल दें और इसी के साथ इसमें हम आधा कप पानी डाल देंगे। तो ये पूरा 125 ml पानी है। अब पानी को और अंडों को हम अच्छे से पालक के अंदर मिक्स करेंगे। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस सब्ज़ी बनती है इस तरीके से। तो इसे मैंने मिला दिया है। अब ढक्कन लगा दें आप इसके ऊपर। ढक्कन लगा करके सब्ज़ी को हम पाँच से छः मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे।
तो छः मिनट बाद अब आप देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ये सब्ज़ी। अच्छे से ऑयल सेपरेट हो गया है, यानी कि ये पक करके तैयार है। तो ये लीजिए दोस्तों, एकदम गर्मा गर्म ढाबा स्टाइल अंडा पालक करी रेडी है। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनी है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। तो दोस्तों अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।